दोस्तो तीसरे डीट्वेंटी मैच के दुरान रोही शेर्मा को गेंद लगने के बाद इतना दर्दुआ कि उन्हें मैदा नहीं छोड़ना पड़ गया यहां तक कि दोस्तो वो बहुत जादा भावुग भी थे तरसल दोस्तो पूरा वक्क के अब भारत और वेस्टिस की टीम के बीच में खेले जा रहे तूसरे डीट्वेंटी ओवर का ही है अलदारी जोसफ गेंद बाजी कराने आये थे और रोहिश शर्मा सोवर की पहली गेंद पर छका और दूसरी गेंद पर चौका लगा चुके थे अनफॉर्चनेटली सोवर की तीसरी गेंद रोहिश शर्मा के बले का एज़ लेकर सीधा उनके पैर पर ही जाकर लगी लेकिन रोहिश शर्मा अपनी कमर भी पकड़ रहे थे मतलब कि किचाव से दर्द हुआ उनकी कमर में और उनकी हैंस्रिंग में वही दोस्तों फिजियो मैदान में आए और रोहिश शर्मा मैदान से बाहर चल दिये अयर तो बल्ले बाजी कर रही थे लेकिन रोहित शर्मा इस दोरान बहुत जादा भावक नजर आई रोहित ने दोस्तों मैदान से बाहर जाकर सही किया गलत नीचे कमेंट करके जरूर बताईएगा